Now now we will discuss a detailed analysis कि किस तरीके से pakistan यहाँ से जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है, pakistan को किस तरीके से फ़ायदा हो सकता है, क्या रिस्क अभी भी लाहक हैं, क्या अपॉर्चुनिटी हैं, इनको डिस्कस करने के लिए हमारे साथ बहुत ही एक्सक्लूसिव पैनल ऑफ गेस्ट मौजूद हैं। मैं अपने राइट से तारुफ करना चाहूंगा शाहिद अमीन साहब, जो कि फॉर्मर प्रेसिडेंट ambassador हैं pakistan के सऊदी अरेबिया के लिए, रशिया के लिए, फ्रांस के लिए। सो डिप्लोमेटिक relationships में if there is somebody who has got great insight, Shahid साहब is one of them. बहुत बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में शामिल। You saw a diversion of trade flows और इकोनॉमिक आउटलुक। हमें थोड़ा खित्ते का ओवरऑल बताइए, जो डेवलपमेंट हुई है, what does it mean to you, आप किस तरीके से उसको रीड करते हैं?
ये लेटेस्ट डेवलपमेंट तो चेंज ऑफ गवर्नमेंट है। अशरफ गनी हुकूमत ख़त्म हो गई है, तालिबान की हुकूमत बन गई है। किस हद तक वो अपने आप को फुल इस्टेब्लिश करते हैं ये वक्त बताएगा, maybe we can discuss that. लेकिन जहाँ आपने ट्रेड का जिक्र किया तो माजी में आपको अंदाज़ा है कि वहाँ पे नेटो फोर्सेस बहुत थी, तो हमारी ट्रेड इसलिए भी एक हद तक ज़्यादा थी क्योंकि नेटो फोर्सेस का इंटेक भी खासा था। लेकिन कुदरती पार्टनर तो अफ़गानिस्तान का pakistan है। देखिए इन टर्म्स ऑफ बिल्कुल बराबर में मिले हुए हैं, सारे रास्ते खुले हुए हैं, आपस में इतने पीपल लिंकेजेस हैं, तो कुदरती तौर पे ये कहा जा सकता है कि pakistan की तो ज़्यादा से ज़्यादा तिजारत होनी चाहिए। इंडिया तो बाहर थ्रू ट्रांजिट ट्रेड ही आता है ना, I think Karachi port के ज़रिए से आते थे बाय एंड लार्ज।
जी
तो अब जो मौजूदा हालात हैं उसमें एक किस्म की जियो स्ट्रेटेजिक तब्दीली आ गई है। आ, हम तवक्को करते हैं कि तालिबान हुकूमत जो है pakistan के बारे में एक दोस्ताना रवैया अख्तियार करेगी आ, और यकीनन जो अब तक की हुकूमत थी अशरफ गनी की, उसके मुकाबले में तो हमें पूरा यकीन है कि हालात में बेहतरी आएगी।
जी जी जी
ये बड़ा एक स्ट्रेटेजिक शिफ्ट है ये।
जी जी
इंडिया का असर रसूख ज़ाहिर है वहाँ पे कम हुआ है, वहाँ पे तो बड़ी इंडिया में तो मातम मचा हुआ है और इस वजह से है कि उन्होंने काफ़ी इन्वेस्टमेंट किए थे, वो इतने वो they all gone down the drain.
जी जी।
फिर उनके जो कॉन्सुलेट्स थे जहाँ से वो pakistan के ख़िलाफ़ सैबोटाज वगैरह करते थे, वो सिलसिला भी अब गालिबन नहीं रहेगा।
सही।
तीसरे, इंडिया ने एक Chabahar route as a alternate transit route बनाया था, वो भी एक लिहाज से या तो ब्लॉक हो जाएगा या कम अज़ कम उसका वो जो मुकाबले वाली बात थी वो नहीं रहेगी।
ji ji सही।
इसके अलावा असल चीज़ ये है कि अगर जैसे उम्मीद करनी चाहिए कि तालिबान जो हैं अफ़गानिस्तान में अमन अमान लाने में कामयाब होंगे, एक मुल्क में एक किस्म का इस्तेहकाम आता है और pakistan के बारे में हम कहते हैं उनका दोस्ताना रवैया है, तो फिर और भी बहुत सारी चीज़ें हमारे लिए खुलती हैं।
ठीक है, सो परसेप्शन इंप्रूवमेंट भी हो सकता है बेहतर हो when it comes to people to people contact, because हमने देखा प्रीवियस रिजीम के अंदर अफगानिस्तान और pakistan में पीपल टू पीपल जो रिलेशनशिप्स है उसमें थोड़ी सी गिरावट आई थी, because जो इंडिया ने काफ़ी चीज़ें फैलाई थी अफगानिस्तान के अंदर that Pakistan is supporting US and then that is against, तो उसमें बेहतरी का इम्कान है?
जी बिल्कुल। अब जी वहाँ पे तो हम जो पढ़ते हैं कि पब्लिक ओपिनियन जो थी खासी pakistan के बारे में नेगेटिव ख्यालात रखती थी। ज़ाहिर है कि उनको दिन रात <clears throat> उनके प्रोपेगेंडा किया जाएगा, जहर उगला जाएगा, ये कहा जाएगा कि यहाँ पे जो कुछ बर्बादी हो रही है उसका जिम्मेदार pakistan है।
सही।
तो अगर मैं और आप भी हों वहाँ पे तो भी इससे मुतासर तो होंगे कि हमारी ज़िंदगी बर्बाद हो रही है, इसका जिम्मेदार pakistan है।
सही है, सही है,
तो ये नेगेटिव जो उनका प्रोपेगेंडा था उसमें यकीनन और भी अनासर शामिल हैं, तो उससे पब्लिक ओपिनियन जो थी हमारे, मैं समझता हूँ हमारे खिलाफ जा रही थी।
सही है, सही, बिल्कुल सही, तो उसमें बेहतरी के इम्कान
लेकिन ये कि ज़ाहिर है देखिए जब तालिबान की इतनी सपोर्ट है तो ये कहना कि सारी पब्लिक ओपिनियन हमारे खिलाफ जा रही थी वो तो गलत होगा, क्योंकि तालिबान की तो बेसिकली आपकी हमदर्दी आपके साथ है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैं यार आखिर में एक पॉइंट कहना चाहता था कि अमन अमान के बाद आपके जो और बड़े इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स हैं, Turkmenistan Pakistan gas pipeline, Uzbekistan Pakistan railway line, transit trade to Central Asia through Afghanistan, देखिए कितनी चीज़ें खुल जाएंगी।
जी जी प्लीज। ji ji, strategic project region Central Asia, ठीक है। इस I think इसी के ऊपर talk about the risk. Risk क्या है pakistan को अभी भी, ऑल्दो हमने काफ़ी डिफ्यूज कर दिया तहरीक तालिबान pakistan को और दूसरे अलाइड उनके जो सैटेलाइट ग्रुप्स हैं, is it a risk right now कि कुछ फैक्शंस अफगानिस्तान में they pose a threat to us, and if yes then what should be our strategy?
जी अगर वो मौजूद रहते हैं और अपनी कार्रवाई जारी रखते हैं तो they are obviously a threat to Pakistan. TTP जो है वो हमारा दुश्मन है, उसने यहाँ पे ज़्यादातर सेबोटाज टेररिज्म जो है वो उस उन्होंने नहीं किया टीटीपी ने। आ, उसके अलावा ये अलकायदा इस टाइप के अनासर जो हैं वो भी आपको अंदाज़ा है कि उनकी क्या एक्शन रहे हैं।
Ji ji
इस वक्त देखिए हालात बिल्कुल इन्हें फ्लूइड सिचुएशन है, बहुत कोई हतमी बात नहीं करनी चाहिए।
सही है,
We should, जिसको कहते थे वेट एंड सी, हमारे प्राइम मिनिस्टर नाजिमुद्दीन साहब का फेवरेट सेंटेंस था वेट एंड सी, तो वो वाकई इस वक्त होना चाहिए, क्योंकि देखिए तालिबान ने गलबा तो हासिल कर लिया है, लेकिन अब उन पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि वो मुल्क में सही मानों में अमन अमान लाने के लिए आ, जो नॉन पख्तून ग्रुप्स हैं, they should reach out to them.
वेट एंड वॉच। जी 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 सही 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 है, एक, एक इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनाए,
उनको आपको उनको आपको अपना पावर में शेयर बना देना पड़ेगा।
सही।
अगर इन्होंने तनहा हुकूमत करने की कोशिश की या वो टोकनिज्म, जैसे इंडिया में मुसलमान प्रेसिडेंट करके कहते हैं कि लो जी मुसलमान बड़े खुश हैं, टोकनिज्म से काम नहीं चलेगा।
सही है, जी जी ठीक है,
तो आप सवाल है कि वाकई तालिबान ऐसा करने के लिए तैयार है या नहीं, let us see, wait and see.
सही, ठीक है
दूसरे, उनका जो साबका तालिबान हुकूमत थी उसका आपको अंदाज़ा है कि दुनिया में बहुत एक नेगेटिव परसेप्शन था, औरतों को हुकूक तो उन्होंने बिल्कुल ही ख़त्म कर दिए थे ना, शटल कॉक, बुरका एंड स्टे एट होम।
जी, ठीक है, ठीक है
तो अब ये लोग कहते हैं कि नहीं हमने माजी के मुकाबले में मुख्तलिफ हैं, अगर हैं तो बड़ी खुशी की बात है।
जी जी
जब तक ये कुछ मॉडरेशन इख्तियार नहीं करते, वो एक्सट्रीमिस्ट वर्जन दोबारा वाला पुराना वाला तालिबान वाला सिलसिला नहीं चलाते, तब इनकी दुनिया में पजीराई हासिल होगी।
सही है, सही है, सही है
इस वक्त भी देखिए इंटरनेशनल पोजीशन अब तक ये है, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में बात हुई है, अमेरिका ने तो खास वाज़ेह कहा है, फ्रांस ने भी कहा है।
जी
कि जब तक तालिबान जो हैं वो ये नहीं साबित करते कि वो मुल्क में जो इंसानी हुकूक हैं उनकी का लिहाज करेंगे, तो अफ़गानिस्तान को अड्डा नहीं बनने देंगे टेररिज्म का दूसरे मुल्कों के ख़िलाफ़, जिसमें हमारा भी एक एंगल है कि टीटीपी का ना सिलसिला हो।
जब तक एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ठीक है ठीक है ठीक है। एक हाँ एक इसको एक कनेक्टिंग क्वेश्चन है because Pakistan has taken a stance कि अब हम जो सेंट्रल एशिया रूट है, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, सीपेक है, इसके लिए we are playing a front line role कि उसके लिए ट्रेड आर्टरी बना रहे हैं, फ्रंट लाइन पे निगोशिएशन कर रहे हैं in collaboration with Russia, China. How do you see this strategy overall shaping up over the next five to ten years? किस तरह आप समझते हैं कि pakistan पोजीशन होगा?
ये बहुत बहुत अच्छे ख्यालात हैं, बड़ी अच्छी तजावीज़ हैं। जैसे इन्होंने कहा जब तक अफ़गानिस्तान में अमन अमान नहीं होगा ये सारे के सारे they will be like pipe dreams.
ठीक है ठीक है।
In fact इनका जिक्र तो पिछले 10-15 साल से चल रहा है, 20 साल से चल रहा है।
जी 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 जी
तो हकीकत यह है कि अगर अफ़गानिस्तान इस सिलसिले में पूरा तआवुन करता है, जिसके बगैर ये चल ही नहीं सकता, तो खुद अफ़गानिस्तान के फ़ायदे में है ये चीज़।
जी जी सही सही बहुत बहुत मसला है।
उनके अवाम, वो तो आपको मालूम है गुर्बत का मसला वहाँ बड़ा संगीन मसला है। तो अगर इस का बाहिमी तआवुन होता है, तिजारत का फ़रोग़ होता है, ट्रांजिट रूट खुल जाता है, pakistan के साथ उनके ताल्लुकात करीब से करीब तर होते रहते हैं, यकीनन उसमें अफ़गानिस्तान का मफाद है, हमारा तो मफाद है ही, लेकिन these are very big imponderable, इस कुछ नहीं मालूम क्या होने वाला है।
सही है सही है जी जी सही है
उनके बयानात तो अच्छे हैं, लेकिन अब अमल होना चाहिए।
सही
अमल में यह है कि एक तो आप पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज़ करें, दूसरे आप इंसानी हुकूक का ख्याल करें, औरतों को बिल्कुल क्रश करके मत रखें और टेररिस्ट ग्रुप को अपने मुल्क में पनपने ना दें।
ठीक है सही है सही है सही है। I think बहुत ही इंपॉर्टेंट। शाहिद साहब हमें ये बताइए, बीइंग अ फॉर्मर ambassador, वो कौन सी तीन चार इंपॉर्टेंट सजेशंस हैं जो कि आप देना चाहेंगे pakistan की इस्टेब्लिशमेंट को कि किस तरीके से इस पूरे रीजन में अपना डिप्लोमेटिक कैपिटल मजीद बढ़ा सकते हैं? I think Russia के अंदर काफ़ी आपने देखा है कि Trade relationships भी बढ़ना शुरू हो गए हैं और डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप्स भी बढ़ना शुरू हो गए हैं, but what are the three important points जो कि आप बताना चाहेंगे कि यहाँ से ये होना बहुत ज़रूरी है?
देखिए जी, हर चीज़ का इन्हिसार जो है अफ़गानिस्तान की स्टेबिलिटी पे, अमन अमान पे है। फ्रेंडशिप के बारे में तो हम काफ़ी पुरउम्मीद हैं। तो अगर अफ़गानिस्तान का ट्रांजिट रूट खुलता है तो जैसे जिक्र किया गया, गैस आपको सस्ती मिलेगी।
सही है
ये जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ हैं इनमें they are also surplus in energy. मैं जब सोवियत यूनियन ambassador था उस वक्त भी प्रोजेक्ट आया था कि यहाँ से हम क्यों नहीं बिजली लेते, they are right 200 kilometre 400 kilometre हमसे दूर हैं।
सही है सही है
तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। फिर देखिए, अगर आप पूरे मैप पे नज़र डालें, रशिया का बहुत बड़ा इलाका जो है, सेंट्रल रशिया और ईस्टर्न रशिया, वो pakistan के बहुत करीब है।
ठीक है।
और रशिया में आपकी बहुत ट्रेड बढ़ सकती है अगर ये रास्ता आपको मिल जाता है। ये जो ट्रांजिट का रास्ता है अगर पूरी तरह सिक्योर हो जाता है तो आपको रशिया के ये जो मिडिल पार्ट्स हैं और ईस्टर्न पार्ट है उनमें ट्रेड बहुत बढ़ा सकते हैं। फिर आपको अंदाज़ा है कि चाइना ने काफ़ी कुछ अफ़गानिस्तान में दिलचस्पी का इजहार किया है, उसके इकोनॉमिक स्टेक्स नज़र आते हैं।
जी
चाइना के साथ हमारी एक नेचुरल कोलेबोरेशन बनती है कि in the context of Afghanistan as well, और उससे हमारा सीपेक वगैरह भी के बारे में हम काफ़ी पुर उम्मीद है कि ज़्यादा सिक्योर हो जाएगा।
सही।
और सीपेक जो है वो तो इस वक्त कहते हैं कि हमारा सबसे अहम मंसूबा है, उसमें जितने भी कामयाबी होती है या रुकावटों को दूर किया जाता है, that is in the national interest of Pakistan. तो ये सारी चीज़ें जो हैं pakistan अफगानिस्तान के दरमियान अच्छे ताल्लुकात के ऊपर मबनी है और इस वक्त हम बहुत पुर उम्मीद हैं कि हालात जो हैं साजगार हैं।
सही। और what are the key risk जो आप बताना चाहेंगे कि इनको आपको बस काबू में रखना है? आपने एक मेंशन किया।
जी हाँ, उसकी की रिस्क ये है, वो जो देखना है कि तालिबान अपने अमल से, क्योंकि वो हैं तो उनके मजहबी अकायद तो आपको मालूम है एक, एक मखसूस किस्म के हैं। ये चाइना को बड़ा एक ख़तरा है जिसको इस्लामिक एक्सट्रीमिज्म, सेसेशनिज्म कहते हैं सिंकियांग में। सोवियत रशिया जो है उसको अभी तक ये ख़तरा है इस्लामिक एक्सट्रीमिज्म का। और ये जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज है वहाँ पे रशिया का बहुत असर रसूख है। होने को तो सब इंडिपेंडेंट है लेकिन वहाँ पे रशिया का बहुत असर रसूख है। इन दोनों मुल्कों को इस्लामिक इंतहा पसंदी, रीजनलिज्म, सेसेशनिज्म से बहुत ख़तरा है।
ठीक है,
ये तालिबान की जिम्मेदारी है कि इन खदशात को दूर करे अपने अमल के साथ।
सही। तो इस लिहाज से जो अमेरिका का इंटरेस्ट है और दुनिया भर का इंटरेस्ट है, pakistan का इंटरेस्ट भी वही है कि एक्सट्रीमिज्म ना बढ़े।
pakistan एक्सट्रीमिज्म ना बढ़े, हमारा तो बिल्कुल डायरेक्ट इंटरेस्ट है। हम हमसे ज़्यादा मुतासर कौन हुआ एक्सट्रीमिज्म से?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
सत्तर हज़ार लोग मारे गए, शहीद हो गए। तो देखिए ये सारी चीज़ें जो हैं आइंदा के दिनों में देखी जाएंगी कि अफ़गानिस्तान में इस्तेहकाम आ रहा है या नहीं आ रहा है, वो वाकई पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं नहीं करते हैं। अगर ऐसा होता है तो इंशाअल्लाह मैं समझता हूँ कि बड़ा फ्यूचर बहुत अच्छा है।
I think very India अब बिल्कुल आखिरी ट्राई हम देख रहे हैं कर रहा है कि pakistan में भी कुछ हमने देखा बॉम्ब ब्लास्ट हुए, रिसेंटली इंसर्जेंसी बढ़ी, मतलब लास्ट अटेम्प्ट कि किसी तरीके से हम अपना इन्फ्लुएंस एक्सरसाइज कर सकें, एक हार्ड पावर दिखा सकें अपनी इन्फ्लुएंस की। How do you see this evolving in the future? क्योंकि अफगानिस्तान में जो सेफ हेवन थे टीटीपी के, वो तो इंडियन एम्बेसीज प्राइमरीली थी, उनको काफ़ी हद तक ख़त्म कर दिया गया है और अब मजीद pakistan का I think पहला यही स्टांस होगा कि let them get out of here first. How do you see this evolving?
बल्कि पिछले दिनों में तो ये सिलसिला बड़ा है। इंडिया जो था वो काबुल हुकूमत के जो उनका एक जो उनका इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट है, एनडीएफ या क्या नाम है, उनके तआवुन से pakistan में दहशतगर्दी को बढ़ा रहा था, pakistan पे प्रेशर डालने के लिए।
जी जी सही सही
तो वो उसका जो लिंच पिन था वो ये था कि अफगान गवर्नमेंट वो तो चली गई, तो इंडिया एक लिहाज से rudderless.
सही है
India for the time being हम कह सकते हैं अफगानिस्तान में उसका बिल्कुल ज़वाल हो गया है। मैं नहीं कहता कि ये परमानेंट होगा, लेकिन फॉर the time being तो ये हो गया है और ये बड़ा आपका स्ट्रेटेजिक गेन है। इंडिया जो है एक लिहाज से वहाँ पे तो वाकई मातम मचाया जा रहा है कि क्या हो गया, और pakistan को बड़े एक लिहाज से बैक हैंडेड कॉम्प्लीमेंट्स मिल रहे हैं कि pakistan की फ़ौज ने और pakistan ने क्या क्या कमाल कर दिया।
जी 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 जी
तो लेकिन हकीकत ये है कि वहाँ पे तालिबान ने जो कामयाबी हासिल की है अपनी अपनी कोशिशों से, अपनी हिकमत अमली से, अपनी पॉपुलैरिटी से की है।
A tough Independence Day for them, हाँ।
अब ये तो भी साबित हो गया है कि pakistan का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं था।
जी जी
ये जो पिछले दिनों से उनके एक के बाद एक शहर गिर रहे थे, वो क्या पाकिस्तानी की कोई मदद से हो रहे थे ये वहाँ के अपने अंदरूनी वजह।
जी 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 जी। लोकल लोकल
तो वो सारा प्रोपेगेंडा हैज़ बीन डिबंक्ड। अफगान अवाम को भी समझना चाहिए कि वेयर is Pakistan, हमारी तो कोई प्रेजेंस ही नहीं।
और वो जो इंडिया की इन्वेस्टमेंट थी अफगानिस्तान ने that had little to do with development of Afghanistan more to do with destabilizing Pakistan.
या नहीं, उसमें उन्होंने कुछ हॉस्पिटल वगैरह बनाए थे, यकीन मैं नहीं कहता कि उन्होंने बात चीज़ें जो कि यकीनन ठीक ही होंगी, लेकिन नीयत उनकी यही थी कि किसी तरीके से अफगानिस्तान को हामी बना के pakistan के खिलाफ कार्रवाई, बदनीयती उसमें शामिल थी, यानी जब अच्छी बात भी करते थे उसमें भी बदनीयती थी, वो सिलसिला ख़त्म हो गया और ये हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट गेन है।
सही है। सही। सही है। सही आई थिंक बहुत ही एक्सक्लूसिव डिस्कशन रही। ऑन that note बहुत बहुत शुक्रिया सर आपका प्रोग्राम में शामिल होने का हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद थे। फॉर्मर ambassador Pakistan Saudi Arabia में सोवियत यूनियन में और फ्रांस में जो खिदमत अंजाम दे रहे हैं शाहिद साहब शाहिद अमीन साहब बहुत बहुत शुक्रिया सर।